Hello my dear friends, मैं विवेक कुमार रोजाना की तरह लेकर उपस्थित हूँ today current affairs GK MCQs। साथियों, आज 25 मई वार सोमवार के करंट अफेयर की हम बात करते हैं। साथियों, रोजाना की तरह आज का करंट अफेयर शुरू करने से पहले हम बात करते हैं कल के हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे की। साथियों, वीडियो पूरा देखें, हमारा वीडियो करंट अफेयर्स का Best Content video है। साथियों, बात करते हैं कल के क्वेश्चन की। कल का हमने जो क्वेश्चन पूछा था, क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से था कि निम्नलिखित में से डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान किस पूर्वोत्तर भारतीय राज्य में स्थित है? Option A Assam, option B Paschim Bengal, option C Meghalaya और ऑप्शन डी मणिपुर। तो मेरे प्यारे साथियों, बात की जाए डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान की, तो वो कहाँ पर स्थित है? असम राज्य में। ऑप्शन ए राइट आंसर था असम राज्य। और असम में कौन सी नदी बहती है? असम में भाइयों बहती है ब्रह्मपुत्र नदी। तो राष्ट्रीय उद्यान भी कहाँ होगा? ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर। तो यह जो राष्ट्रीय उद्यान है डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान, यह असम के पूर्व में ब्रह्मपुत्र नदी के दक्षिणी तट पर स्थित एक जैव विविधता केंद्र है। साथियों, यह है हमारा डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान। इतना बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है जिसमें सबसे ज़्यादा घोड़े दिखाई देते हैं। तो इस राष्ट्रीय उद्यान के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात की जाए तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या है कि यह जो राष्ट्रीय उद्यान है, बताया हमने कि ब्रह्मपुत्र नदी के दक्षिणी तट पर स्थित है। इस राष्ट्रीय उद्यान में विश्व के 19 जैव विविध हॉटस्पॉट वाले क्षेत्रों में से एक है, मतलब ये राष्ट्रीय उद्यान। यह क्षेत्र अपने प्राकृतिक सौंदर्य और विविध वन्य जीव के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। यह एक ऐसा पार्क है, यानी कि भारत का एकमात्र ऐसा पार्क है जो जंगली घोड़ों का समर्थन करता है। वर्ष 1999 की बात की जाए तो वर्ष 1999 में भारत सरकार ने इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया था तथा असम सरकार द्वारा इंडियन ऑयल लिमिटेड को नेशनल पार्क में प्रमुख अन्वेषण पर्यावरणीय स्वीकृति प्रदान की गई थी। तो ये था साथियों हमारा कल का क्वेश्चन। कंटेंट आपको बेस्ट से बेस्ट मिलेगा, लेकिन वीडियो पूरा देखें। अच्छा लग रहा है तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। भाग्य के दरवाजे पर सर पीटने से बेहतर है, भाग्य के दरवाजे पर सर पीटने से बेहतर है कर्मों का तूफान पैदा करे।
दरवाजे अपने आप खुल जाएंगे। तो साथियों, हमारा दरवाज़ा खुलेगा Competition Exams को निकालने के बाद। और हम Competition Exams, एक शिक्षक क्या करता है, आपको दरवाज़ा खोलता है, घुसना तो आपको ही है, तो पढ़ना तो आपको है, हम तो सिर्फ पढ़ा सकते हैं। तो इसी मोटिवेशन के साथ शुरू करते हैं आज का हमारा Current Affairs GK question संख्या फर्स्ट से। पेट्रोलियम प्लानिंग एंड एनालिसिस की वेबसाइट के डाटा के मुताबिक अप्रैल 2020 में भारत में क्रूड ऑयल के आयात में कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है? ऑप्शन ए 10.2 प्रतिशत, ऑप्शन बी 11.3 प्रतिशत, ऑप्शन बी सी 12.4 प्रतिशत और ऑप्शन डी 13.5 प्रतिशत। साथियों, इस समय पूरे विश्व में कोरोना वायरस महामारी चल रही है। कोरोना वायरस महामारी के चलते सरकार ने लॉकडाउन लगाया, ना व्हीकल चला ना मनुष्य चला, तो फिर क्रूड ऑयल की जरूरत कहां से पड़ी? तो इस कारण अप्रैल 2020 में क्रूड ऑयल में जो गिरावट दर्ज की गई है वो गिरावट कितनी है? 12.4 प्रतिशत। ऑप्शन सी राइट आंसर 12.4 प्रतिशत। और यह गिरावट जो है जून 2019 के बाद क्रूड आयात में 10 महीने में सबसे बड़ी गिरावट है। गिरावट क्यों? लॉकडाउन के कारण तो गिरावट है। क्रूड ऑयल की बात की जाए, ये हमने क्रूड ऑयल की बात की, और क्रूड ऑयल किस काम में लिया जाता है? ये एक ईंधन होता है, ईंधन के रूप में काम में लिया जाता है, यानी कि मोटर व्हीकल, गाड़ी, खाना बनाने इत्यादि में क्रूड ऑयल काम में लिया जाता है ईंधन के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या दो, निम्नलिखित में से भारत के किस आयोग ने विदेशों में अपने द्वारा बनाए गए फेस मास्क बेचने की योजना बनाई है? ऑप्शन ए खादी और ग्रामोद्योग आयोग, ऑप्शन बी नीति आयोग, ऑप्शन सी सूचना एवं प्रसारण आयोग, ऑप्शन डी योजना आयोग। साथियों, कोरोना वायरस महामारी के कारण फेस मास्क को अनिवार्य कर दिया गया है। इसी अनिवार्य फेस मास्क की कड़ी में फेस मास्क को बेचने की योजना जिसने बनाई है वह है खादी और ग्रामोद्योग आयोग। Option A right answer khadi और ग्रामोद्योग आयोग, जिसने कि सूती, खादी और रेशमी के फेस मास्क को बेचने की योजना बनाई है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर था खादी और ग्रामोद्योग आयोग। हम बात करते हैं इस आयोग के बारे में। तो साथियों, इस आयोग की बात की जाए तो यह आयोग संसद के खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग अधिनियम 1956 के तहत भारत सरकार द्वारा निर्मित एक वैधानिक निकाय है। कौन सा? खादी और ग्रामोद्योग आयोग।
खादी और ग्रामोद्योग आयोग भारत में खादी और ग्रामोद्योग से संबंधित सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय के अंदर आने वाली एक शीर्ष संस्था है। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? मुख्य उद्देश्य ग्रामीण इलाकों में खादी एवं ग्रामोद्योग की स्थापना और विकास करने के लिए योजना बनाना, प्रचार करना, इसके साथ साथ सुविधाएं और सहायता प्रदान करना है, जिसमें वह आवश्यकता अनुसार ग्रामीण विकास के क्षेत्र में कार्यरत अन्य एजेंसियों की सहायता भी ले सकती है। अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन में साथियों स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में, लेकिन अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन में पूर्व के अखिल भारतीय खादी एवं ग्रामीण उद्योग बोर्ड का पूरा कार्यभार इसने संभाल लिया है। यानी कि जब उन्नीस सौ छप्पन में इसकी स्थापना की गई थी तो इसका नाम क्या था? अखिल भारतीय खादी एवं ग्रामीण उद्योग बोर्ड। उन्नीस सौ सत्तावन, अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया? खादी और ग्रामोद्योग आयोग। इसका मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। और इसका पैतृक संगठन कौन सा है? Ministry of micro small and medium enterprises, यानी कि सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन संख्या तीन की। फोर्ब्स मैगजीन के अनुसार इनमें से कौन महिला एथलीट सेरेना विलियम्स को पीछे छोड़कर दुनिया की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली महिला एथलीट बन गई है? Option A Sania Mirza, option B Naomi Osaka, option C Maria Sharapova और ऑप्शन डी ज्वाला गुट्टा। तो साथियों विश्व में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली पहले कौन थी? एथलीट थी सेरेना विलियम्स, यानी कि ये। और अब इनको पीछे छोड़कर दुनिया में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली कौन बनी है? महिला एथलीट ये। और इनका नाम क्या है? नाओमी ओसाका, यानी कि option B right answer Naomi Osaka. Naomi Osaka ने साल दो हज़ार उन्नीस में कितने मिलियन डॉलर की कमाई की है? सैंतीस पॉइंट चार मिलियन डॉलर की कमाई की है। बात करते हैं नाओमी ओसाका के बारे में। तो साथियों नाओमी ओसाका ने साल उन्नीस सौ सॉरी साल दो हज़ार उन्नीस में सैंतीस पॉइंट चार मिलियन डॉलर की कमाई की। और इनका जन्म कब हुआ? अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे में। बहुत छोटी है, बाईस साल की है। नाओमी ओसाका एक जापानी पेशेवर टेनिस खिलाड़ी है। वह ऑस्ट्रेलियन ओपन में महिला एकल में राज करने वाली चैंपियन है। इसके अलावा नाओमी ओसाका महिला टेनिस संघ को टेनिस संघ द्वारा एक स्थान दिया गया, यानी कि नंबर वन स्थान दिया गया, और वह एकल में शीर्ष रैंकिंग रखने वाली पहली एशियाई खिलाड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या चार, कोरोना वायरस लॉकडाउन के बाद भारतीय रेलवे ने अगले दस दिनों में कितने या करीब कितनी श्रमिक स्पेशल ट्रेनें चलाने की घोषणा की है? ऑप्शन ए ग्यारह सौ, ऑप्शन बी सत्रह सौ, ऑप्शन सी छब्बीस सौ और ऑप्शन डी पैंतीस सौ। साथियों, भारत में पूर्णतया लॉकडाउन इकतीस मई को खत्म होने की उम्मीद है। तो पूर्णतया जब लॉकडाउन खत्म हो जाएगा तो इसके बाद प्रवासी जो मजदूर हैं, जो कि एक स्थान से दूसरे स्थान अपने घर पर जाना चाहते हैं, उन्हें पहुंचाने के लिए भारतीय रेलवे ने छब्बीस सौ कोरोना वायरस स्पेशल या श्रमिक स्पेशल ट्रेनें चलाने की घोषणा की है। ऑप्शन सी राइट आंसर छब्बीस सौ। और इन ट्रेन में यात्रियों को मुफ्त का भोजन मिलेगा, साथ ही पीने का पानी भी मिलेगा। साथियों, भारतीय रेलवे की बात की जाए तो भारतीय रेलवे एशिया का दूसरा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क तथा एकल सरकारी स्वामित्व वाला विश्व का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है भारतीय रेलवे। और यह विश्व का सबसे बड़ा नियोक्ता है, यानी कि सबसे ज़्यादा नौकरियां देने वाला भी कौन है? रेलवे। सबसे ज़्यादा नौकरी किस में मिलती है? रेलवे में। और रेलवे की स्थापना कब हुई थी? सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। और पहली ट्रेन कब कहाँ से कहाँ चली थी? मुंबई से ठाणे के बीच में। साथियों, भारतीय रेल का मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। और एक उन्होंने इमरजेंसी सेवा, एक ग्राहक सेवा, एक कोड जारी कर रखा है वन थ्री नाइन। इस पर आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। ट्वेंटी फोर आवर्स ये नंबर चलता है वन थ्री नाइन, जिस पर आप रेलवे की समस्त जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पाँच, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारतीय अर्थशास्त्री आभास के झा को आपदा प्रबंधन और जलवायु परिवर्तन पर महत्वपूर्ण स्थिति के लिए नियुक्त किया गया है? Option A Saudi Arab, option B संयुक्त अरब अरब अमीरात, ऑप्शन सी ईरान और ऑप्शन डी दक्षिण अफ्रीका एशिया। तो साथियों, अमित झा सॉरी आभास के झा, जिनको कि आपदा प्रबंधन और जलवायु परिवर्तन पर महत्वपूर्ण स्थिति के लिए नियुक्त किया गया है, उन्हें किस स्थान पर नियुक्त किया गया? दक्षिण Asia, option D right answer. इनकी बात की जाए तो इनकी बात जो सिंपल से की है, भारतीय एक अर्थशास्त्री है और भारतीय अर्थशास्त्री जो है इनकी नियुक्ति ऐसे समय में हुई है जब चक्रवात अम्फान ने भारत में पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और बांग्लादेश को भी बुरी तरह प्रभावित किया है। इनकी जो नियुक्ति है आभास के झा की नियुक्ति की है वर्ल्ड बैंक यानी कि विश्व बैंक द्वारा की गई है। और विश्व बैंक जो है उनकी क्षमता का उपयोग जलवायु परिवर्तन और आपदा जोखिम प्रबंधन के लिए करेगा। बात करते हैं हमारे विश्व बैंक की, वर्ल्ड बैंक की। तो विश्व बैंक की बात की जाए तो विश्व बैंक विशिष्ट संस्था है जिसका मुख्य उद्देश्य क्या है? मुख्य उद्देश्य सदस्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों में आर्थिक सहायता देना है।
विश्व बैंक समूह पांच अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का एक ऐसा समूह है जो सदस्य देशों को वित्त और वित्तीय सलाह देता है। इसका मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में। स्थापना कब हुई थी? जुलाई 1944 में। और इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है? डेविड मालपास। नेक्स्ट और आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या छह। साथियों मेरे पास टाइम नहीं था, टाइम कम था क्योंकि मैं इंडस्ट्रियल जॉब करता हूँ, उसके बावजूद आपको करंट अफेयर पढ़ाता हूँ। आज के लिए क्षमा चाहता हूँ कि छः ही क्वेश्चन है, कल आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे, आप टेंशन ना लीजिए। निम्न में से किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के अनुसंधानकर्ताओं ने अल्जाइमर रोग की वजह से याददाश्त को रोकने या कम करने वाले नए तरीकों को विकसित किया है? Option A IIT Kanpur, option B IIT Kharagpur, option C IIT Guwahati और ऑप्शन डी आईआईटी मुंबई। तो साथियों अभी हाल ही में आईआईटी गुवाहाटी यानी कि Indian Institute of Technology Guwahati, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान गुवाहाटी ने के अनुसंधानकर्ताओं ने अल्जाइमर रोग की वजह से याददाश्त को रोकने या कम करने वाले नए तरीके विकसित किए और यह तरीका अल्जाइमर की बीमारी को टाल सकता है। बात की जाए भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान और अल्जाइमर रोग की, तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान एक इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। वर्तमान में तेईस आईआईटीज है, छोटी मटी पटी, पहले सात थी लेकिन भारत सरकार ने बढ़ाकर इन्हें तेईस कर दिया है। और इनके संस्थापक कौन है? जवाहरलाल नेहरू, जो कि उस समय के प्रधानमंत्री थे। साथियों बात की जाए अल्जाइमर रोग की, तो अल्जाइमर क्या है? एक ही है, भूलने वाला रोग है। सिंपल सी बात में भूलने वाला रोग है। तो ये एक लगातार बढ़ने वाला रोग है जिससे याददाश्त और अन्य महत्वपूर्ण दिमागी काम करने की क्षमता नष्ट हो जाती है। अल्जाइमर जो रोग है, इस रोग में दिमागी कोशिकाओं का एक दूसरे से जुड़ाव और खुद कोशिकाओं के कमजोर और खत्म होने की वजह से याददाश्त और अन्य महत्वपूर्ण दिमागी काम करने की क्षमता नष्ट हो जाती है। तो ये था आपका अल्जाइमर रोग। साथियों ये था आज का हमारा करंट अफेयर्स जी के। अब हम बात करते हैं आज के हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि निम्न में से किस राज्य की सरकार ने कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण के कारण सभी निजी अस्पतालों को अपने अधिकार में ले लिया है, यानी कि प्राइवेट जो हॉस्पिटल्स हैं उनको गवर्नमेंट ने अपने अधिकार में ले लिया है। Option A Rajasthan, option B Madhya Pradesh, option C Maharashtra और ऑप्शन डी गुजरात। तो साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको Comment box में देना है। मेरे प्यारे साथियों यदि आपको हमारा video अच्छा लगा हो तो लाइक बटन पर क्लिक करें, साथ ही साथ इस video का PDF Download करें और कमेंट करना ना भूलें। कमेंट करेंगे आपको एक बेस्ट से बेस्ट ऑप्शन हम देंगे, बेस्ट से बेस्ट आपको सॉल्यूशन देंगे।
और साथियों, अब यहाँ तक आ ही गए हो तो एक बार हमारे YouTube channel UV Competitions को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you so much, धन्यवाद। मिलते हैं एक नए video के साथ, तब तक स्टे होम, बी सेफ, घर पर रहे, सुरक्षित रहे और पढ़ाई जरूर कीजिए, पढ़ाई करें। आपका दिन शुभ रहे।